में शिक्षा विभाग समाचार के साथ।
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए, ताकि हम हर अपडेट से आपको रूबरू कराते रहें। तो सम्मानित साथियों, चलते हैं आज की इस खास खबर की ओर। साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Anudeshak news में। ब्रेकिंग न्यूज़ है आज की, उप मुख्यमंत्री का बयान, बोले 2017 के घोषणा पत्र के सभी वादे हमने पूर्ण किए, तीन लाख संविदा कर्मियों को नौकरी। पढ़ें डिटेल्स। यहाँ पर हम आपको बताना चाहेंगे ये ब्रेकिंग न्यूज है। डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा का बड़ा बयान, बोले 2017 के घोषणा पत्र के सभी वादे हमने पूर्ण किए, तीन लाख संविदा कर्मियों को नौकरी दी है, ऐसा बयान जारी किया है उत्तर प्रदेश सरकार के उप मुख्यमंत्री श्री दिनेश शर्मा जी ने। और जनपद गाजीपुर के मोहम्मदाबाद पहुंचे और उन्होंने विभागीय अधिकारियों के साथ पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की। बैठक के बाद उन्होंने बताया कि नकल के लिए नहीं, अकल के लिए हमारा जनपद जाना जाए, नकल विहीन परीक्षा संपन्न हो। उन्होंने बताया कि सरकारी विद्यालय प्रथम स्थान, इसके बाद निजी विद्यालय, और जब उसके बाद भी संख्या कम होगी तो वित्त विहीन विद्यालयों में ये परीक्षा संपन्न होगी। किसी प्रकार की अनियमितता का ना हो, इसका ध्यान रखा जाएगा। नकल कराने वाले या पेपर कराने वालों के खिलाफ कठोर कार्रवाई की जाएगी, ऐसे लोगों को चिन्हित किया जाएगा। इस दौरान उन्होंने बताया कि 2017 में सरकार के द्वारा जो घोषणा पत्र जारी किया गया था उसके वादे पूरे कर लिए गए हैं और जो वादे नहीं किए थे उसे भी पूरा कर लिया गया है। उन्होंने कहा कि उदाहरण के तौर पे हमने कहा था कि 10 विश्वविद्यालय बनाएंगे, 12 विश्वविद्यालयों की स्वीकृति हो चुकी है, 4 विश्वविद्यालय और होने वाले हैं। 4 सालों में 77 डिग्री कॉलेज बनकर तैयार हो गए हैं। हमने वादा नहीं किया था कि 250 से विद्यालय बनेंगे। 15 सालों में 48 विद्यालय बने। साथियों, यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे कि इन्होंने कहा है कि 2017 के वादे पूरे किए हैं और हो सकता है ये घोषणा जल्दी 3 लाख संविदा कर्मियों की बात कर रहे हैं, 3 लाख संविदा कर्मियों में अनुदेशक और शिक्षा मित्र भी अवश्य होंगे, ऐसी हम उम्मीद कर सकते हैं माननीय डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा जी के बयान के आधार पर। अब ये घोषणा कब होगी कि अनुदेशक और शिक्षा मित्रों को इन्होंने क्या क्या खास किया है, क्या कुछ नया किया है उनकी ज़िंदगी के लिए, और अनुदेशकों का नियमितीकरण या।